प्यारे विद्यार्थियों, आज हम लोग आठवीं कक्षा की गणित के अभ्यास एक दशमलव एक दशमलव छः के प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। तो इस अभ्यास के दो प्रश्न हम कल के वीडियो में हल करना सीख चुके हैं। तो आज इस अभ्यास के तीसरे प्रश्न को हम देखेंगे। तो देखिए तीसरा प्रश्न क्या है, पहले उस प्रश्न को हम लिख दे रहे हैं। तो देखिए तीसरा सवाल है, माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस को किस संख्या से गुणा करें? देखिए माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस को किस संख्या से गुणा करें कि गुणनफल गुणनफल माइनस पाँच बटे सात प्राप्त हो। तो यह आपका प्रश्न है कि माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस को किस संख्या से गुणा करें कि गुणनफल माइनस पाँच बटे सात प्राप्त हो। तो देखिए इसी प्रकार का प्रश्न आपका दूसरा भी था। इस अभ्यास के दूसरे प्रश्न को हम लोगों ने हल किया है, तो इसी प्रकार से वह भी प्रश्न था। तो अब जैसे कि वह संख्या हमें ज्ञात करनी है कि माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस में किस संख्या से गुणा करें कि माइनस पाँच पे सात प्राप्त हो। तो इसके लिए आप कोई चर मान लीजिए कि माना माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस में यक्स से गुणा करने पर गुणनफल माइनस पाँच बटे सात प्राप्त होगा। तो ऐसा एक चर हमने मान लिया कि यही माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस में यदि हम यक्स से गुणा कर दें तो माइनस पाँच बटे सात प्राप्त हो जाएगा। तो देखिए अब इस कथन को हम ऐसे लिख लेंगे, माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस गुणते यक्स बराबर माइनस पाँच बटे सात। अब देखिए हमारा प्रश्न एक समीकरण के रूप में बन गया है। आप यदि इस समीकरण को हल कर लेते हैं तो आपका प्रश्न हल हो जाएगा। तो इस समीकरण में यक्स की वैल्यू हमें चाहिए, तो यहाँ हम लिख लेते हैं यक्स बराबर और फिर इधर माइनस पाँच बटे सात लिखा है।
अब माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस का पक्षांतर करना है, जो बाएं पक्ष में था अब इसे दाएं पक्ष में हम पक्षांतर करेंगे। तो माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस का यक्स के साथ गुणा का संबंध है, जब इधर आएगा पक्षांतर होगा इसका तब भाग का संबंध हो जाएगा। तो यहाँ हम भाग का चिन्ह लगा देंगे और माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस हमने लिख दिया। तो एक कोष्ठक आप लगा दीजिए क्योंकि दो चिन्ह एक साथ आ रहे हैं, माइनस पाँच बटे सात भागे माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस। अब देखिए माइनस पाँच बटे सात, अब भाग के चिन्ह को जब हम हटाएंगे, गुणा में परिवर्तित करेंगे, तब यह संख्या पलट जाएगी, अट्ठाईस बटे माइनस पंद्रह हो जाएगा। तो अब देखिए गुणा का प्रश्न बन गया है। अब इसी गुणा को आप हल कर लें, माइनस पाँच गुणे अट्ठाईस और सात गुणे माइनस पंद्रह, माने अंश का अंश में गुणा होना है, हर का हर में। चाहे तो आप एक लाइन फिर ऐसे लिख लें, माइनस पाँच गुणे अट्ठाईस बटे सात गुणे अब माइनस पंद्रह। तो बस अब अगर सरल हो रहा है तो थोड़ा सा इसे सरल करके तब गुणा करें, और चाहे तो गुणा कर लें फिर बाद में सरल करें, लेकिन उचित यही कि आप यहीं पर इसे सरल कर लें। तो देखिए सात से अट्ठाईस कट रहा है और माइनस पाँच से माइनस पंद्रह कटेगा, तो पाँच से ये पंद्रह कट जाएगा, तो यहाँ पर माइनस एक, क्योंकि पाँच एक अन्य पाँच, पाँच तिहाई पंद्रह, और गुणे सात से अट्ठाईस कट गया, सात चौक अट्ठाईस, तो देखिए ऊपर बचा माइनस एक गुणे चार और नीचे क्या है, अब सात के जगह एक बचा और गुणे और यहाँ पर माइनस तीन बचा। एक बार समझ लीजिए कैसे यह गया। देखिए पाँच तिया पंद्रह और पाँच इकन्ने पाँच, देखिए यहाँ जब हमने काटा, देखिए ये दोनों हमने कैंसिल किया तो यहाँ पर एक बचा और यहाँ पर तीन बचा, लेकिन दोनों ही ऋणात्मक है तो इसलिए माइनस एक और यहाँ पर माइनस तीन। और फिर सात से अट्ठाईस काटा, सात चौक अट्ठाईस, सात इकन्ने सात, तो यहाँ पर एक लिख दिया गया और यहाँ पर चार लिख दिया गया। तो बस एक्स की वैल्यू देखिए आगे, माइनस एक से चार में गुणा करेंगे तो उत्तर आएगा माइनस चार, और एक से माइनस तीन में गुणा करेंगे माइनस तीन। अब देखिए माइनस अंश के साथ भी है, हर के साथ भी है, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, हमारा फाइनली उत्तर आएगा चार बटे तीन। तो देखिए वह परिमेय संख्या क्या है, चार बटे तीन, जिससे जिससे हम माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस में गुणा करेंगे तो हमें माइनस पाँच बटे सात प्राप्त हो जाएगा। तो यक्स की वैल्यू क्या आ गई, चार बटे तीन। तो हम लिख सकते हैं अतः अतः माइनस माने अतः चार बटे तीन से माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस में गुणा करने पर गुणनफल माइनस पाँच बटे सात प्राप्त हो जाएगा। तो यक्स की वैल्यू यही है और यही आपका उत्तर है। अब चलिए देखिए, चूँकि समीकरण हमने हल किया है तो इसलिए इसके उत्तर की हम जांच भी कर सकते हैं। तो उत्तर की जांच कैसे करेंगे, तो इसी चार बटे तीन से इसमें आप गुणा कर दीजिए माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस में, तब फिर यह उत्तर आपका आ जाना चाहिए और तभी आपका उत्तर सही है। तो देखिए कर लेते हैं, माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस गुणते चार बटे तीन। अब देखिए चार सते अट्ठाईस और तीन पचे पंद्रह। अब देखिए ऊपर क्या बचा, माइनस पाँच और नीचे सात बचा। देखिए माइनस पाँच बटे सात हमें प्राप्त हो गया। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि हमारा उत्तर बिल्कुल शत प्रतिशत सही है, किताब में हमें अपना उत्तर देखने की आवश्यकता नहीं है। तो अब आइए हम देखते हैं चौथे प्रश्न को कि चौथा प्रश्न हमारा क्या है। तो आप लोग ध्यान से इन प्रश्नों को देखिए और अच्छा होगा कि सवालों को आप नोट कर लीजिए प्रश्न को, और एक बार पुनः स्वयं अपने आप से इन प्रश्नों को हल करिए और तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे। तो चलिए चौथा प्रश्न हम लिख रहे हैं। देखिए इसमें दिया है यक्स बराबर आठ बटे पंद्रह, यक्स बराबर आठ बटे पंद्रह, वाई बराबर दो बटे तीन और जेड बराबर चार बटे दस को लेकर यक्स भागे वाई गुणते Z does not equal x भागे वाई गुणे जेड को सत्यापित कीजिए। तो देखिए आपका प्रश्न अब आपके सामने है कि यक्स का मान दिया है आठ बटे पंद्रह, वाई का मान दो बटे तीन, जेड का मान चार बटे दस। इन मानों को लेकर कह रहा है यक्स भागे वाई गुणे जेड, माने यक्स में वाई से भाग देकर और उसके भागफल में आप जेड से गुणा करिए। फिर दे रहा है कि यक्स में वाई गुणे जेड, माने वाई और जेड के गुणनफल से यक्स में भाग दीजिए, फिर दोनों मान आपस में बराबर नहीं होने चाहिए, यही सत्यापित करने के लिए कह रहा है। तो देखिए इस प्रश्न, प्रश्न बेहद ही आसान है। देखिए इसमें दो पक्ष हैं, बायां पक्ष और दायां पक्ष, बायां पक्ष और दायां पक्ष, तो यक्स वाई जेड के मान को काट दीजिए फोन, हटा दीजिए, ठीक है। तो यक्स वाई और जेड का जो यहाँ पर मान दिया हुआ है, इन मानों को आप इनके स्थान पर रख करके और दोनों पक्षों को हल कर लीजिए। माने इसे बायां पक्ष और इसे दायां पक्ष, बाएं पक्ष और दो, दाएं पक्ष दोनों को हल कर लेंगे तो दोनों के मान समान नहीं आने चाहिए, यही सत्यापित करने के लिए कह रहा है। तो चलिए हम पहले हल करते हैं इसे। तो पहले हम बायां पक्ष लेते हैं, तो एल एच एस, देखिए बायां पक्ष हमारा क्या है, यक्स भागे वाई गुणते जेड। अब देखिए इसमें यक्स बराबर आठ बटे पंद्रह, वाई बराबर दो बटे तीन और जेड बराबर चार बटा दस रखने पर, अब देखिए अब बाएं पक्ष में हम अन्य उपर्युक्त मान को रख रहे हैं यक्स वाई जेड और इसे हल कर लेंगे, फिर इसी तरीके से दाएं पक्ष को भी हल कर लेंगे, फिर हम देखेंगे कि दोनों बराबर हैं आपस में या नहीं। तो चलिए यक्स की वैल्यू हमारे पास है आठ बटे पंद्रह और भागे वाई की वैल्यू हमारे पास है दो बटे तीन और फिर गुणे क्या है जेड की वैल्यू चार बटे दस। तो देखिए मान हमने सबके रख लिए। अब आप इस कोष्ठक को हल करेंगे, पहले भाग है तो भाग हल करना आप सीख चुके हैं। आठ बटे पंद्रह गुणते तीन बटे दो हो जाएगा गुणे चार बटे दस। तो देखिए भाग के चिन्ह को जैसे ही हमने गुणा के चिन्ह में परिवर्तित किया, यह संख्या पलट गई, जो दो बटे तीन था वह तीन बटे दो हो गया। तो अब देखिए अगले चरण में, अब देखिए तीन से पंद्रह कटेगा, दो से आठ कटेगा, तो जब दो से आठ कटेगा तो चार प्राप्त होगा और गुणते और तीन पचे पंद्रह माने तीन यहाँ समाप्त हो जाएगा और बटे में क्या बचेगा, तीन पचे पंद्रह पाँच और यहाँ पर एक हो जाएगा और गुणे चार बटे दस। अब आप समझ लीजिए कि आठ बटे पंद्रह गुणे तीन बटे दो जब इसे हल किया गया तो चार गुणे एक बटा पाँच गुणे एक, माने कहने का मतलब चार बटा पाँच प्राप्त हुआ। क्योंकि देखिए अब दो से काटेंगे चार और तीन पचे पंद्रह, तो अब यहाँ पे हल हो जाएगा लास्ट में चार बटे पाँच गुणते चार बटे दस। तो देखिए यहाँ पर आपका उत्तर आ गया, गुणा कर लें दोनों का, सोलह बटे पचास। और सोलह बटे पचास को सरल कर लें आठ बटे पच्चीस।
तो दो से कट जाएगा, दो आठ सोलह और पच्चीस दूना पचास, आठ बटे पच्चीस। तो मैंने बाएं पक्ष को हमने हल किया तो हमारा मान क्या आया, आठ बटे पच्चीस। अब इसी तरीके से दाएं पक्ष को भी हम हल कर लेते हैं, तो यहाँ लिख लेते हैं आर एच एस बराबर, अब देखिए यह क्या है, यक्स भागे फिर कोष्ठक में है वाई गुणे जेड। अब इसमें भी वही मान रखना है, तो आप चाहें तो लिख सकते हैं में यक्स बराबर आठ बटे पंद्रह, वाई बराबर दो बटे तीन, जेड बराबर चार बटे दस रखने पर, अब देखिए इसमें भी मान जब हम रखेंगे तो यक्स की वैल्यू हमारे पास है आठ बटे पंद्रह भागे कोष्ठक में वैल्यू क्या है वाई और जेड की दो बटे तीन गुणे जेड का मान है चार बटे दस, तो इसे लिख लिया। तो अब देखिए आप पहले गुणा कर लीजिए ताकि कोष्ठक टूट जाए, तो आठ बटे पंद्रह और भागे, अब देखिए कोष्ठक में हम गुणा करेंगे तो दो पंचे दस यह कट जाएगा, तो ऊपर क्या बचेगा आपका चार, और दो पंचे दस और पाँच तिया पंद्रह, चार बटे पंद्रह आएगा। तो देखिए यहाँ पर दो से हमने दस को काट दिया तो दो पंचे दस, और फिर ऊपर क्या बचा है चार और नीचे तीन गुणे पाँच पंद्रह, तो चार बटे पंद्रह। अब इसे आप भाग देंगे तो आठ बटे पंद्रह और भाग के चिन्ह को गुणा में बदलेंगे तो संख्या पलट देंगे पंद्रह बटे चार। तो अब यहाँ भी जो संख्याएं कट रही हैं उसे आप काट लीजिए, फिर गुणा कर लीजिए। तो यहाँ कट जाएगा चार दूनी आठ और पंद्रह से पंद्रह कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ आपका बचेगा दो, यहाँ केवल दो ही बचेगा। तो फाइनली यहाँ पर दो आ गया। देखिए अब दोनों पक्ष हल हो चुके हैं, बायां पक्ष भी दायां पक्ष भी। तो यहाँ पर देखिए दोनों का मान हम तुलना कर लेते हैं, तो यल एच एस यहाँ लिख देते हैं, चूंकि यल एच एस बराबर, देखिए हमने हल किया है आठ बटे पच्चीस तथा आर एच एस बराबर दो, तो इसलिए आठ बटे पच्चीस डज not equal to, अब देखिए ये दोनों आपस में बराबर नहीं हैं, तो हम कह सकते हैं अतः, अब प्रश्न पर आ जाइए कि यक्स भागे वाई, यक्स भागे वाई इंटू जेड Does not equal x भागे वाई इंटू जेड। देखिए यह कथन बिल्कुल सत्य है। क्यों? क्योंकि हमने देखिए इस, इस पक्ष को भी हल किया और इसको भी हल किया। जब इसे हमने हल किया तो इसका मान आठ बटे पच्चीस आया, और लेकिन जब इस पक्ष को हल किया तो इसका मान दो आया, और दोनों पक्ष आपस में बराबर नहीं है। यही प्रश्न में भी कह रहा था कि दोनों पक्ष आपस में बराबर नहीं होने चाहिए। तो देखिए बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष है क्या? नहीं है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि यह बिल्कुल सत्यापित है और यही सत्यापित करना था। तो इस प्रकार से यह प्रश्न आपका हल हो गया। तो अब देखिए पांचवें प्रश्न को भी देख लेते हैं। भाग के ही प्रश्न हैं और भाग आप हल कर चुके हैं। तो इसमें कई प्रश्न हैं, एक प्रश्न हम इसका हल कर दे रहे हैं, फिर आप स्वयं से हल कर लेंगे। तो चलिए आइए देखते हैं इसे। देखिए इस प्रश्न में कह रहा है कि अच्छा निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य। तो पांचवें प्रश्न में भी सत्य और असत्य की बात हो रही है। तो इसका फर्स्ट पार्ट दिया है तेरह बटे पाँच भागे छब्बीस बटे पंद्रह बराबर छब्बीस बटे पंद्रह भागे तेरह बटे पाँच। तो देखिए आपको बताना है कि यह कथन सत्य है या असत्य। सत्य कथन तब होगा जब इसका भागफल और इसका भागफल बराबर होगा, और असत्य कथन तब होगा कि जब बायां पक्ष का मान कुछ दूसरा हो और दाएं पक्ष का मान कुछ दूसरा हो, तब हमारा कथन क्या हो जाएगा, असत्य हो जाएगा। तब आइए देखते हैं, इसमें एक एक पक्ष आपको हल करना होगा। तो देखिए हम पहले बाएं पक्ष को हल करते हैं। तो L H S left hand side बराबर तेरह बटे पाँच भागे छब्बीस बटे पंद्रह। तो देखिए अब भाग करेंगे तो तेरह बटे पाँच तो हमने ऐसे ही लिख लिया। अब भाग के चिन्ह को गुणा में बदलेंगे तब यह छब्बीस बटा जो पंद्रह है यह पंद्रह बटे छब्बीस हो जाएगा। तो देखिए अब इसे आप सरल कर लीजिए और फिर गुणा कर लीजिए, तो पाँच तिया पंद्रह और तेरह दूनी छब्बीस। तो देखिए ऊपर क्या बचा हमारे पास, तीन और नीचे दो, तीन बटे दो। जब इस पक्ष को हमने हल किया तो हमारा उत्तर निकल कर आया तीन बटे दो, क्योंकि अंश में केवल तीन है और नीचे हर को देखें तो यहाँ केवल दो शेष है, तो उत्तर तीन बटे दो। अब इसी प्रकार हम दाएं पक्ष को भी देख लेते हैं। आर एच एस बराबर छब्बीस बटे पंद्रह भागे तेरह बटे पाँच।
अब देखिए इसे हल करेंगे तो छब्बीस बटे पंद्रह गुणते पाँच बटे तेरह। अब देखिए यहाँ भी आप सरल कर लीजिए तो तेरह दूनी छब्बीस और पाँच तिया पंद्रह, तो यहाँ आपका उत्तर क्या आया, दो बटे तीन। तो आप देखिए यहाँ पर लिख देते हैं चूंकि आर एच एस और does not equal L H S और आर एच एस का मान है आपके पास दो बटे तीन और एल एच एस का मान है तीन बटे दो। तो देखिए आपस में दोनों बराबर नहीं हैं, तो हम लिख देते हैं अतः कथन असत्य है। यह कथन है जो असत्य है, सत्य कथन नहीं है। अगर सत्य कथन होता तो दोनों के उत्तर बराबर ही आते, और चूंकि दोनों के उत्तर बराबर नहीं है इसलिए यह कथन क्या है, असत्य है। तो देखिए इसमें भाग के ही ऐसे प्रश्न हैं, मैंने चार प्रश्न इसमें किया है ऐसे ही, तो आप इन प्रश्नों को ऐसे ही मैंने बिल्कुल सरल ढंग से हल कर लें, केवल भाग के ही प्रश्न हैं और दो पक्ष बनाकर आप हल कर लें, उसके बाद तुलना कर लें, और यदि दोनों पक्ष बराबर हो जाते हैं आपस में तब कथन सत्य है, और बराबर नहीं होते दोनों पक्ष तो आपका फिर कथन असत्य है। तो आज बस इतना ही, और कल हम लोग छठे और सातवें, अभी इसमें बहुत सारे प्रश्न हैं, पंद्रह प्रश्न हैं, तो पांच प्रश्न तक हम लोग हल कर चुके हैं और शेष कल के वीडियो में हल करेंगे। और तब तक आप लोग अभ्यास करते रहिए। क्या वीडियो हाँ यार।